Hi everyone, healer of the ages 717 tarot पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रिया और मैं लेकर आ गई हूं आप लोगों के लिए फिर से एक और pick a card and pick a pyramid reading लेकर। आशा करती हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और अपना ढेर सारा ख्याल रख रहे होंगे। सो, आज मैं आप लोगों के लिए जो रीडिंग लेकर आई हूँ, इस रीडिंग में देखने वाले हैं कि August का मंथ आप लोगों के लिए कैसा रहेगा, आपकी किस्मत क्या लेकर आ रही है, क्या कुछ चीज़ें रहने वाली हैं, क्या कुछ guidance है, क्या कुछ एडवाइस है। August मंथ को यहाँ पर देखने वाले हैं डिटेल में सारी ही चीज़ें, आपकी health, आपका Career, आपके रिलेशनशिप, सारे ही पर्सपेक्टिव से, ठीक है। सो यहाँ पे दो ऑप्शन हैं आप लोगों के सामने। ऑप्शन फर्स्ट के लिए है यहाँ पे कामिंग दी वाटर्स एंड साथ में है यहाँ पे ये Rose Quartz का स्टोन, ये pyramid, okay. And option two के लिए है यहाँ पे ये अर्थ मैजिक का कार्ड एंड साथ में है यहाँ पे ये ब्लैक टर्मलिन का pyramid. ओके, सो आप लोग को अपनी आंखें बंद करनी है, डीप ब्रीदिंग करनी है, ईश्वर को याद करना है। उसके बाद जो भी पिरामिड से आप लोग ज़्यादा कनेक्ट कर पा रहे हों आप उसको चूज़ कर सकते हैं। टाइम स्टैम्प्स नीचे आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। एंड गाइज याद रहे ये एक जनरल रीडिंग है, हो सकता है आप लोग के साथ रेजोनेट करे और हो सकता है ना भी करे। सो, आप लोग एक ओपन माइंड सेट के साथ इस रीडिंग को देखिएगा और अभी ऑप्शन फर्स्ट के साथ ही रीडिंग स्टार्ट करते हैं। हेलो ऑप्शन फर्स्ट, सो अगर आप लोगों ने ये Rose Quartz का पिरामिड एंड साथ में कामिंग द वाटर्स के कार्ड को चूज़ किया है, सो देख लेते हैं August के मंथ में आप लोग की किस्मत आप लोगों के लिए क्या कुछ लेकर आ रही है, क्या कुछ guidance है, एडवाइस है आप लोगों के लिए, आपकी health, आपका Career, आपकी लाइफ में रिलेशनशिप किस तरीके से रहने वाले हैं, कौन से चेंजेस हैं, क्या कुछ blessings हैं, सारी ही चीज़ें इस रीडिंग में देखेंगे। सो ये यहाँ पे साइड से रख देते हैं एंड शफल कर लेते हैं cards. Option first, please universe guide me for option first. The wheel, okay. तो पहले ही बहुत सारे बदलाव आ रहे हैं भाई। Nine of cups and five of pentacles, hmm, nine of swords, two of cups, okay. अभी देखते हैं health के लिए। सो health के लिए है यहाँ पे the chariot and ten of swords, career, Career के लिए है यहाँ पे the high priestess and the lovers and relationship, king of wands, queen of pentacles, hmm, the moon की एनर्जी। ठीक है, ऑप्शन फर्स्ट अगर बात करूँ कि क्या कुछ आपकी किस्मत इस महीने आप लोगों के लिए लेकर आ रही है, बहुत सारी चीज़ें रहने वाली हैं ये August के मंथ में। अगर बोलूँ तो बहुत सारे बदलाव आ रहे हैं, बहुत सारे चेंजेस आ रहे हैं आप लोगों की लाइफ में, खुशियाँ भी आ रही हैं, blessings भी आ रही हैं, आपकी विशेस भी यहाँ पे पूरी हो रही हैं। और जो भी कुछ एक तरीके से आप लोगों की लाइफ में नेगेटिव था ना, जो भी कुछ जैसे ब्लॉकेजेस थे आप लोगों की लाइफ में, जो चीज़ें आपको आगे बढ़ने से रोक रही थी, आपके अंदर कुछ खामियां थी, उन चीज़ों से आप लोग हील कर रहे हो। देखो पता है सबसे बड़ी बात क्या होती है कि कभी-कभार ना हमें हमारी लाइफ में यही नहीं पता होता है कि ये प्रॉब्लम है, इसको हमें सॉर्ट करना है, इसका हमें सोल्यूशन ढूंढना है, तो दिक्कत तब आती है, है ना। हम परेशान हुए जा रहे हैं, हम परेशान हुए जा रहे हैं, लेकिन जैसे ही प्रॉब्लम पता चल जाए और हम उसके सोल्यूशन के ऊपर काम करने लगे तो वो प्रॉब्लम फिर इतनी ज़्यादा नहीं टिकती है। तो एग्जैक्टली यहाँ पे आप लोग के लिए यही है कि सोल्यूशन के ऊपर आप लोग काम करने वाले हैं। पास्ट कुछ टाइम में बहुत सारी चीज़ें रही हैं, कुछ लॉसेस भी यहाँ पे आप लोगों के लिए हुए हैं, परेशान भी रहे हो, एनजाइटीज़ भी रही हैं, कुछ लोगों को डिप्रेशन काइंड ऑफ भी रहा है। कुछ चीज़ें आप लोगों के लिए अगर मैं बताऊं तो वर्क नहीं कर रही थी, आपको अपने काम करने के तरीके में कुछ you know बदलाव लाने थे, कुछ चेंजेस लाने थे। तो वही यहाँ पे आप लोगों के लिए मुझे नज़र आ रहा है कि जो भी चीज़ें आप लोगों के लिए वर्क नहीं, मतलब आप लोगों को अभी क्या समझ में आ गया है ना कि कौन सा कॉन्सेप्ट आपके लिए काम कर रहा है, किस तरीके से चीज़ें आपके लिए वर्कआउट कर रही हैं, कौन सा वे आप लोगों के लिए सबसे अच्छा है, किस ढंग से आप लोग को आगे बढ़ना चाहिए, है ना, कौन सा पैटर्न आपके लिए अच्छा है। तो वही सारी चीज़ों के ऊपर August के मंथ में आप लोग काम करने वाले हैं और बदलाव लेकर आ रहे हैं अपनी लाइफ में। जो भी चीज़ें आपके फेवर में हैं उनके साथ काम कर रहे हैं, बाकी रेस्ट बहुत सारी चीज़ों को अवॉइड भी यहाँ पे आप लोग कर रहे हैं। एक चीज़ बस यहाँ पे ये कही जा रही है कि समटाइम सब कुछ अच्छा चल रहा है, लेकिन स्टिल आप थोड़ा सा लेफ्ट आउट सा फील कर सकते हो, थोड़ा you know, um, थोड़ा अजीब सा फील, मुझे अजीब सा वर्ड सुनाई दे रहा है, थोड़ा अजीब सा फील समटाइम कर सकते हो कि बेवजह you know आपको हैवी फील हो रहा है, बेवजह कुछ इस तरह की चीज़ें। क्योंकि थोड़ा सा यहाँ पे अगर देखा जाए तो आप में से बहुत सारे लोग एम्पाथ्स हैं और आसपास की ना एनर्जीज़ को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेते हैं। तो ये एक रीज़न है कि समटाइम्स आप बहुत ज़्यादा बिना कुछ किसी रीज़न के परेशान सा दुखी सा फील करने लग जाते हो, क्योंकि आप अपने एटमॉस्फेयर की एनर्जी को अपना you know एक ऑब्जर्व सा कर लेते हो। तो बस यहाँ पे थोड़ा सा आपने you know meditation वगैरह करना है, ग्राउंडिंग एक्सरसाइज आप लोगों ने ज़रूर करनी है।
ग्राउंडिंग एक्सरसाइज आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा you know yoga भी कुछ होता है, कुछ ग्राउंडिंग करने के लिए तो आप योगा कर सकते हो, आप you know घास पे नंगे पैर वॉक करो या you know कुछ इस इस, इस तरह की चीज़ें, ठीक है, आप उनको डेली बेसिस पे प्रैक्टिस करिए। या फिर ग्राउंडिंग के लिए आप ये हेमेटाइट ब्रेसलेट है इसको या फिर रेड जैस्पर को भी वेयर कर सकते हो, ये दोनों ही बहुत अच्छे आप लोगों के लिए रहेंगे। तो ये यहाँ पे कुछ एनर्जीज आप लोग के लिए है। health की अगर यहाँ पे बात करूँ तो दी चैरियट की एनर्जी है, टेन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। एनर्जीज यहाँ पे कुछ ऐसी हैं कि बहुत ज़्यादा एक्साइटेड रहने वाले हो, क्योंकि कुछ यहाँ पे नए काम को आप लोग शुरू करना चाहोगे अपनी लाइफ में, कुछ you know आपके पास एक मोटिव होगा लाइफ में, एक ऑब्जेक्ट होगा कि मुझे इस महीने इतने दिनों में मुझे यहाँ पहुँचना है, मुझे इस काम को पूरा करना है, मुझे इस फील्ड में सक्सेस चाहिए। तो you know वो एक एक्साइटमेंट आपके अंदर हमेशा बनी रहेगी। लेकिन हाँ, ये कहा जा रहा है कि अपनी health में अगर आपको कुछ सिम्टम्स दिखें तो थोड़ा सा उन चीज़ों का ख्याल रखना। मुझे यहाँ पे क्या दिख रहा है कि अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करो, अदरवाइज से कुछ इन्फेक्शंस का डर, जैसे you know वैसे भी you know rainy season, अब इस सीज़न के बाद वैसे भी यहाँ पे ये वायरल इन्फेक्शंस वगैरह ये सारा कुछ आ ही जाता है। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा इस चीज़ का ख्याल रखना पड़ेगा, क्योंकि मैंने क्या कहा, आप लोग अपने सराउंडिंग से जो नेगेटिविटी होती है ना उसको ऑब्जर्व सा कर लेते हो बहुत बारी, तो अब वो नेचुरली है, उसमें कुछ नहीं कर सकते। आप एक ही चीज़ कर सकते हो, एक तो अपने ऑरा को प्रोटेक्ट करो, ठीक है, और साथ में ग्राउंडिंग डेली बेसिस पे आप लोग करो। तो यही एक यहाँ पे मतलब आप लोग जो चीज़ है वो कर सकते हो। ब्लैक टर्मलिन आप लोग अपने पास रख सकते हो। देखो मैं आपको चीज़ें बता रही हूँ कि आप क्या-क्या कर सकते हो, बाकी चूज़ आपने करना है। ब्लैक टर्मलिन के साथ भी अगर आप लोग you know पाँच मिनट रात के वक्त थोड़ा सा मेडिटेट कर लो, कुछ एफर्मेशन इसके साथ ग्राउंडिंग के लिए दे दो, तो इससे भी आपकी ग्राउंडिंग हो जाती है। लेकिन इसे टाइम टू टाइम क्लींस करना पड़ता है फिर। ओके, अभी यहाँ पे आपके Career की बात करूँ, हाई प्रिस्टेस की एनर्जी है, लवर्स की एनर्जी है। बहुत ही बहुत ही ज़्यादा ना एक प्लानिंग के साथ आप लोग चलने वाले हो इस मंथ अपने Career में। आपको चीज़ें ना आपके Career की मैं बात करूँ समझ में आ गई हैं भाई, कौन सी चीज़ें वर्क करती हैं, कौन सी चीज़ें वर्क नहीं करती हैं, किस तरीके से काम करना है, क्या नहीं करना है, क्या करना है, डूज एंड डोंट्स जो है वो आपको बहुत अच्छे तरीके से पता चल गए हैं। तो यही यहाँ पे आप लोगों के लिए मुझे नज़र आ रहा है कि अच्छा रहेगा Career आप लोगों का, अच्छे तरीके से आगे बढ़ रहे हो। साथ में स्पिरिचुअलिटी के लिए भी अगर मैं देखूं तो डेली बेसिस पे मेडिटेशन, हीलिंग वगैरह जो भी कुछ एक्सरसाइजेज हैं, जो भी कुछ चीज़ें हैं, उन सबको यहाँ पे आप लोग फॉलो कर रहे हो। बाकी क्योंकि यहाँ पे दी लवर्स का कार्ड आया है तो मैसेज ये मिल रहा है कि अपने काम से ही बहुत सारा प्यार आप लोगों को होने वाला है।
जैसे मैंने कहा कि एक्साइटमेंट रहेगी, you know कुछ कर दिखाना है, कुछ नया करना है, कुछ हटके करना है, तो उस तरीके से आप लोग आगे बढ़ रहे हो। रिलेशनशिप की भी यहाँ पे बात करूँ तो किंग ऑफ वॉन्ड्स है एंड क्वीन ऑफ पेंटिकल्स है। कहीं ना कहीं जो भी लोग यहाँ पे रिलेशनशिप में है ना, उनकी आपसी अंडरस्टैंडिंग यहाँ पे अच्छी होगी। आप लोग हो सकता है दोनों ही बहुत ज़्यादा डिफरेंट हों, दोनों के माइंडसेट बिल्कुल अलग हों, सोचने समझने का तरीका बिल्कुल अलग हो, लेकिन उस बीच में भी आप लोग साथ क्यों रह सकते हो, वो क्या वजह है, you know कुछ ऐसा कुछ अम, बहुत ज़्यादा समझदारी से चल रहे हो August के मंथ में ऑप्शन फर्स्ट आप लोग। और यही यहाँ पे मुझे मैसेज मिल रहा है, अगर सिंगल भी हो आप लोग तो आप लोग किसी ऐसे पर्सन की तरफ थोड़ा सा you know attract हो सकते हो जो कि आपसे बिल्कुल ही डिफरेंट हैं, जिनका करियर, जिनका सोचने समझने का तरीका, तो ये एनर्जीज यहाँ पे मुझे मिल रही हैं। एंड देखते हैं और यहाँ पे क्या कुछ है आप लोगों के लिए August के मंथ में और क्या कुछ लेकर आ रही है आपकी डेस्टिनी, आपकी किस्मत। Spiritual strength, material harvest, <laughs> fulfilment of wishes. और मैंने पहले ही कहा कि विश पूरी होने वाली है क्योंकि नाइन ऑफ कप्स का कार्ड आया है भाई, तो विश तो डेफिनेटली यहाँ पे आप लोगों की लाइफ में पूरी होगी ही होगी। स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ का कार्ड है भाई, जितना आप लोग ध्यान करोगे, मैंने बोला ना ग्राउंडिंग करना, ध्यान करना, उतना ही आप लोगों के लिए अच्छा रहेगा। और स्पिरिचुअलिटी, you know, कुछ लोगों को लगता है कि जिनको केवल you know spirituality को लेके सी बहुत सारे ना कॉन्सेप्ट्स होते हैं, सबके अलग-अलग, सबके अलग-अलग बिलीफ्स होते हैं, बहुत सारे मिथ्स भी होते हैं। तो स्पिरिचुअलिटी केवल ऐसा नहीं है कि you know आपने पूरे दिन ध्यान करते रहना है या मटेरियल वर्ल्ड से एकदम डिस्कनेक्ट हो जाओ, केवल you know उसी चीज़ में हो जाओ, संन्यास ले लो, वो सारी चीज़ें नहीं होती हैं। स्पिरिचुअलिटी से जो आपको स्ट्रेंथ मिलती है ना, वो आपकी लाइफ के हर एरिया में आपके काम आती है, जो आपको विजडम मिलती है, जो आपको नॉलेज मिलती है। तो यहाँ पे कुछ ऐसा ही है ऑप्शन फर्स्ट कि जो भी कुछ कर रहे हो ना, स्पिरिचुअलिटी को साथ में रख के करना। डेली बेसिस पे ध्यान के लिए, मेडिटेशन के लिए टाइम ज़रूर निकालना। मटेरियल हार्वेस्ट का कार्ड है तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो नंबर नाइन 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 मैंने अब भी नोटिस किया। और नाइन नाइन जो कार्ड होता है ना, वो एंडिंग्स को भी बताता है। एक साइकिल जो थी आप लोगों की लाइफ में वो क्लोज हो रही है।
और यहाँ से एक न्यू बिगनिंग हो रही है आप लोगों की लाइफ में। तो बेसिकली कुछ पुराने जो कॉन्सेप्ट थे, पुरानी जो चीज़ें थी या चीज़ें वर्क नहीं कर रही थी, वो साइकिल एक क्लोज हो रही है और यहाँ से एक सक्सेस का you know एक सफलता के दरवाजे आप लोगों के लिए खुल रहे हैं। मटीरियल हार्वेस्ट का कार्ड है, जो अपनी विशेष रखोगे ना, और ये जो एनर्जी है, अगर मैं बात करूँ अगले एक साल तक मुझे यहाँ पे आप लोग के लिए नज़र आ रही है कि ये वाली साइकिल अगले एक साल तक चलेगी, करियर में बहुत ग्रो करोगे। और वन ईयर फ्रॉम नाउ की रीडिंग भी मैं ऑलरेडी कर चुकी हूँ, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप लोग डेफिनेटली उसे भी अपने लिए चेक कर सकते हो। हो सकता है कुछ मैसेजेस वहाँ पे आपको अपने लिए मिल जाएं। बहुत आगे जाओगे, बहुत नाम कमाओगे, बहुत पैसा कमाओगे, विशेस पूरी हो रही हैं। ये रीडिंग तो केवल August मंथ की है, लेकिन यहाँ से जैसे आप लोगों की लाइफ में एक शिफ्ट आ रहा है, यहाँ से एक न्यू चैप्टर आप लोगों की लाइफ में बिगिन हो रहा है, जहाँ पे बहुत सारा कुछ आप लोग अपनी लाइफ में अचीव कर रहे हो। नॉलेज, विजडम, यू नो, समझदारी, अंडरस्टैंडिंग, <laughs> इंट्यूशन, ये कुछ कीवर्ड्स रहने वाले हैं। हर लेवल पे अपनी लाइफ में आप लोग देखा जाए तो ग्रो कर रहे हो, अपने बेटर वर्जन में आ रहे हो आप लोग ऑप्शन फर्स्ट। और आई थिंक यू नो इससे ज़्यादा कोई अच्छी बात नहीं हो सकती। आप हर दिन कुछ सीख रहे हो, कुछ समझ रहे हो, है ना, अपने ऊपर काम कर रहे हो। तो अगला एक साल, पता नहीं ये August मंथ की रीडिंग है, लेकिन बार बार ही एक साल की एनर्जी जा रही है कि अगले एक साल आप लोग के लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। ठीक है, आप लोग डेफिनेटली उस रीडिंग को अपने लिए चेक कर सकते हैं। और देखते हैं यहाँ से option first, source return to oneness. अच्छा, lead with confidence. Option first, यहाँ पे किस तरीके से मैसेज है ना कि यू नो आप लोग बीच में कहीं भटक से गए थे, बीच में थोड़ा उधर उधर से हो गए, शुरुआती में अच्छे तरीके से चल रहा था, बीच में कुछ और चीज़ों में इन्वॉल्व हो गए, कहीं और चले गए, तो वापस से वो वननेस की फीलिंग आप लोग के अंदर आ रही है कि ये universe, ये ये सब कुछ आपको मतलब स्पिरिचुअलिटी बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करेगी ऑप्शन फर्स्ट। ठीक है, स्पिरिचुअल चीज़ों की तरफ आप लोग बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हो जाओगे, ध्यान की तरफ, ध्यान भी बहुत अच्छा होगा आप लोगों का। लीड विथ कॉन्फिडेंस का कार्ड है, तो कॉन्फिडेंस आप लोगों ने रखना है। सिट्रीन एंड पायराइट, देखो दो क्रिस्टल हैं, सी ये है पायराइट और ये है सिट्रीन। ये वाला सिट्रीन दूसरा सिट्रीन है मेरे पास, ये मैंने कहीं और से मंगाया था, ये इंडिया का नहीं है। तो सिट्रीन एंड पायराइट ये दोनों आपके लिए बहुत अच्छे रहेंगे, क्योंकि एक सक्सेस की तरफ आप लोग आगे बढ़ रहे हो। यहाँ पे कॉन्फिडेंस चाहिए, यहाँ पे फेथ चाहिए, यहाँ पे यू नो कुछ कर दिखाना है तो वो रिस्क भी आप लोगों को लेने पड़ेंगे। तो ये दोनों ही क्रिस्टल कॉम्बिनेशन में अगर आप लोग अपने लिए लोगे तो बहुत अच्छा वर्क करेंगे। ठीक है, और देखते हैं यहाँ से क्या कुछ guidance है। Option first, hidden knowledge, Akashic records, silent understanding. Okay. <clears throat> Summoning power, instinct, intellect and control. ठीक है, ओके, ऑप्शन फर्स्ट। भाई बहुत ही पावरफुल एनर्जीज हैं August के मंथ में आप लोगों की। एक ही चीज़ कहूँगी, बहुत सारी चीज़ें एक्सपीरियंस करने वाले हो। न केवल आप लोग अपनी you know material life में, इस थ्री डी वर्ल्ड में बहुत सारी चीज़ों को एक्सपीरियंस करोगे, बल्कि स्पिरिचुअलिटी में भी आप लोग बहुत डेप्थ में जाके चीज़ों में उतर रहे हो, सीख रहे हो। और एक और चीज़ बता दूँ, आप लोग को जो सक्सेस मिल रही है ना, वो जो आप हीलिंग कर रहे हो, वो जो आप ध्यान कर रहे हो, वो उसके उस पे मिल रही है। आप लोग ज़्यादा बिजी हो जाओ और सोचो कि चलो हम नहीं कर रहे ध्यान, हम नहीं कर रहे you know job छोड़ देते हैं, बिजी हैं, टाइम नहीं है, आप लोग वापस से you know परेशान होने लगोगे, वो लॉसेज होने लगेंगे, वो सारी चीज़ें होने लगेंगी। सो ये एक क्या है, ये आपकी स्ट्रेंथ आपको जो मिल रही है, वही कार्ड यहाँ पे है, स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ। वो जो you know वो एक एनर्जी जो आपको मिल रही है वो स्पिरिचुअलिटी से मिल रही है। August के मंथ में आप लोग जर्नलिंग ज़रूर करें, because बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी इंसाइट्स आपको रिवील होने वाली हैं। आपके एंजल्स, आपके स्पिरिट गाइड्स की जो टीम है वो एक्टिव हो रही है, आपको गाइड कर रहे हैं, वो आपको रास्ता दिखा रहे हैं। वो कुछ इंट्यूशंस आएंगी, कुछ फ्रिक्वेंटली आपको मैसेजेस मिलेंगे, तो आप मेक श्योर कि उन्हें लिख लें, क्योंकि ये मैसेजेस कैसे होते हैं ना, अगर हम उस वक्त इनको नहीं लिखते हैं, हम भूल जाते हैं, वो स्लिप हो जाती है, क्योंकि वो पल भर के लिए इंस्टिंक्ट मिलती है, वो पल भर के लिए हमें वो डाउनलोड्स मिलता है, और उस वक्त अगर हमने उसको नहीं लिखा या you know उसको रिकॉर्ड नहीं किया या कुछ भी, तो वो चला जाता है। तो बस इसीलिए ही आप लोग अपने पास नोटबुक पेन ज़रूर लिखना, और जो भी मैसेजेस मिल रहे हैं, ध्यान कर रहे हो, मेडिटेशन कर रहे हो, या जब भी आपको मिल रहे हैं, उनको ज़रूर लिखते जाइएगा। और देख लेते हैं यहाँ से, you know आप लोग अपने ही अंदर की नॉलेज को, विजडम को चैनल कर रहे हो। जो नॉलेज आपकी सोल में है, एक होता है कि हम दूसरों से ज्ञान ले रहे हैं, हम किताबों से ज्ञान ले रहे हैं, और एक होता है जो हमारी सोल के अंदर ज्ञान है, हम उसको जान पा रहे हैं। तो बेसिकली आप लोगों के साथ कुछ वैसा है। गार्जियन का यहाँ पे कार्ड है, you and your love ones are safe and spiritually protected. तो आप सेफ हैं, आपके लव वंस भी सेफ हैं, तो मन में किसी भी तरीके का आप लोगों को डर रखने की ज़रूरत नहीं है। ईश्वर आपके साथ हैं, universe आपके साथ है। आप बस अपने गोल पर, जो भी आपका टारगेट है, आप उस पर फोकस रहो और आप उस पर आगे बढ़ते चले जाओ, because वहीं से आपका सोल पर्पस जुड़ रहा है, वहीं से आपका काम जुड़ रहा है। ठीक है, सो ऑप्शन फर्स्ट ये है आप लोगों की एनर्जीज। I hope reading अच्छी लगी हो, लाइक ज़रूर कर दीजिएगा एंड अपना फीडबैक भी ज़रूर शेयर करें कैसी लगी आप लोगों को ये रीडिंग, और साथ में सब्सक्राइब भी कर लें चैनल को। एंड अगर आप लोग मुझसे पर्सनल रीडिंग्स लेना चाहते हो या Crystals परचेज़ करना चाहते हो तो आप मुझे Instagram पे कनेक्ट कर सकते हो या फिर आप मुझे मेल कर सकते हो। दोनों के ही लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। स्कैमर से सावधान रहिए, मैं अपना नंबर कभी भी कमेंट बॉक्स में शेयर नहीं करती हूँ। सो मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय।
Hello option two. सो अगर आप लोगों ने अर्थ मैजिक का कार्ड चूज़ किया है, साथ में ये ब्लैक टर्मलिन का पिरामिड, सो देख लेते हैं August का मंथ आप लोगों के लिए कैसे रहने वाला है, आपकी डेस्टिनी, आपकी किस्मत क्या कुछ इस मंथ आप लोगों के लिए लेकर आ रही है। सो ये कार्ड को एंड ये पिरामिड को यहाँ पे साइड से रख देते हैं एंड शफल कर लेते हैं cards. Option two, please universe guide me for option two. Ace of Pentacles, Queen of Swords, the Devil, mm-hmm, the Chariot. <laughs> Okay, यहाँ पे तो बहुत ही ज़्यादा ऑप्शन टू एकदम बोल्ड एनर्जीज मुझे आप लोग की तरफ से मिल रही हैं। बहुत ज़्यादा बोल्ड, मतलब you know कुछ बड़े कदम उठाने वाले हो, कुछ स्टेप्स लेने वाले हो अपनी लाइफ में। थोड़ी सी यहाँ पे जो एनर्जीज है ना आप लोगों की, वो ऐसी हैं कि आप लोग खुद के ऊपर फोकस्ड रहोगे, यू नो सेल्फ सेंटर थोड़ा सा मैं कह सकती हूँ। अपने बारे में सोचोगे, अपने लिए अच्छा सोचोगे। और मैं बताती हूँ, मैं सारे कार्ड्स निकाल ही लूँ पहले, देखते हैं health के लिए अभी। Option two, six of cups, ये हो गई आपकी health, Career, Knight of Swords and relationships. Okay, option two, यहाँ पे हो क्या रहा है ना कि बहुत टाइम से आप लोगों की लाइफ में एक उथल पुथल सी चल रही होगी, चीज़ें कुछ सेट नहीं हो पा रही होंगी, टाइम बहुत ज़्यादा आप लोगों का वेस्ट हो रहा होगा, कभी किसी चीज़ में, कभी किसी की मदद करने में, कभी किसी की हेल्प करने में, और रिज़ल्ट कुछ निकल नहीं रहा होगा आप लोगों का, है ना। मतलब बहुत ज़्यादा एनर्जी भी जा रही है, उतना आउटपुट भी नहीं मिल रहा है, कुछ सही कदम नहीं उठा पा रहे हो, अपने लिए टाइम नहीं निकाल पा रहे हो। सो August मंथ का पूरा ही, जैसे ये मंथ स्टार्ट करोगे ना आप लोग अपने लिए पूरा चार्ट बना लोगे, अपनी पूरी टू डू लिस्ट बना लोगे, अपना पूरा चार्ट बना लोगे, मुझे किन चीज़ों के ऊपर फोकस रहना है, मेरा शेड्यूल क्या रहेगा, मुझे कैसे काम करना है, मुझे कहाँ पर ध्यान देना है, किन चीज़ों की तरफ, यू नो सारा कुछ डूज क्या है, डोंट्स क्या है, और पूरा ही पूरा अपनी एनर्जी की तरफ फोकस्ड हो जाओगे। आपको ऐसा रहेगा कि अब मुझे भाई अपने लिए काम करना है, मुझे अपनी ग्रोथ पर ध्यान देना है, फिर चाहे कोई मुझे अभी सेल्फिश समझे तो समझे, लेकिन मुझे अपने लिए कुछ करना है। बेसिकली कुछ ऐसा यहाँ पे आप लोगों का होने वाला है। हालाँकि अगर देखा जाए यहाँ पे लाइफ में बहुत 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 जगह ना मतलब कुछ कुछ चीज़ें बहुत अच्छी चल रही हैं, लेकिन कुछ कुछ जगह थोड़े से परेशान भी हो, कुछ कुछ जगह थोड़ी सी उलझन में भी हो, कुछ कुछ जगह थोड़ा सा आपको चीज़ें क्लियर नहीं हो पा रही हैं कि आपको किस तरीके से करना है, आगे किस तरीके से जाना है। तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो थोड़ा you know ups and downs, ups and downs थोड़ा सा इस तरीके का ग्राफ आप लोगों के लिए मुझे नज़र आ रहा है। लेकिन सबसे अच्छी चीज़ क्या है कि वो डिसीज़न आप लोग अपनी लाइफ में अभी ले रहे हो जो कि शायद आपको बहुत पहले ले लेना चाहिए था, है ना। तो यहाँ पे आप लोग अगर इस मंथ की एनर्जीज़ की बात करूँ, कुछ नया स्टार्ट कर रहे हो, कुछ नए प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम कर रहे हो, कुछ नया सीख रहे हो अपने जीवन में, अपनी लाइफ में आगे बढ़ना है आप लोगों को, अपने सपनों को पूरा करना है, अपनी you know जो डेस्टिनेशन है, जो मंजिल है, वहाँ तक आप लोगों को पहुँचना है। उसके लिए अगर देखा जाए तो अपने आप को बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन में आप लोगों को लेकर आना पड़ेगा, है ना। सो उसी you know life में बस सीख रहे हो, यहाँ पे इस तरीके की एनर्जीज़ हैं, वो काम कर रहे हो, वो धीरे धीरे अपनी दुनिया को बुन रहे हो। कुछ गलतियाँ भी हो रही हैं लेकिन उन गलतियों से सीख भी बहुत कुछ रहे हो। सो ऑप्शन टू, ये आप लोगों का एक एक्सपीरियंस वाला टाइम पीरियड चल रहा है, ये एक सीखने वाला टाइम पीरियड यहाँ पे आप लोगों के लिए चल रहा है। बस एक ही चीज़ है लाइफ में, वो है फ्लेक्सिबिलिटी। You know किसी भी चीज़ को अपने ईगो के ऊपर, अपने एटीट्यूड को, एटीट्यूड पर नहीं आने देना है। You know हमें टाइम टाइम पर बहुत सारे मॉडिफिकेशन करने पड़ते हैं, अपनी नॉलेज में भी, अपनी विजडम में भी, अपनी लाइफ में भी। तो बस उसी चीज़ के ऊपर यहाँ पे कहा जा रहा है कि थोड़ा सा ध्यान देना है। कुछ चीज़ों से आप लोग ऑप्शन टू भागने की कोशिश कर रहे हो, मतलब अपने किसी इमोशन से हो सकता है, अपनी लाइफ के किसी पहलू से हो सकता है, भागने की कोशिश कर रहे हो। तो यहाँ पे मैसेज ये है कि भागना नहीं है, उसे समझना है, उसे फेस करना है, फिर उसे हील करना है, ठीक है। सो यहाँ पे ऑप्शन टू हीलिंग के लिए आप लोगों से कहा जा रहा है, थोड़ा सा टाइम अपनी हीलिंग के लिए भी निकालिए। और बाकी तो देखा जाए तो है ना, ऑप्शन फर्स्ट में भी था कि नई शुरुआत है, न्यू बिगनिंग्स हैं, और आप लोगों के लिए वैसी ही एनर्जीज मुझे यहाँ पे फील हो रही हैं। health की यहाँ पे बात करूँ तो सिक्स ऑफ कप्स की और डेथ की एनर्जी है। तो देखो ये एक वार्निंग है आप लोगों के लिए, अगर health का ख्याल नहीं रखा, चीज़ों का, चीज़ों को ध्यान में नहीं रखा, तो health को लेके कुछ इश्यूज रह सकते हैं। तो पहले से ही ये जो रीडिंग है वो वार्निंग है आप लोगों के लिए कि अपनी health को नज़रअंदाज नहीं करें। इन केस अगर पहले से कुछ प्रॉब्लम चल रही है तो उसे मतलब प्रॉपर ध्यान रखना है, मेडिसिन्स वगैरह लेनी है, जो भी रूटीन फॉलो करना है, जो भी हिदायतें बरतनी है वो आप लोग बरतिए। Career को लेके बात करूँ तो हाँ, बहुत बड़ा बदलाव है, बहुत बड़ा चेंज है, एक यहाँ पे नई शुरुआत है। बस ये है कि आहिस्ता आहिस्ता चीज़ों में आगे बढ़ें, बहुत ज़्यादा जल्दीबाजी मचाने की कहीं भी किसी भी चीज़ में आप लोगों को ज़रूरत नहीं है, ठीक है। मतलब अच्छे तरीके से आगे बढ़ रहे हो, लेकिन क्या है ना कि जल्दीबाजी के चक्कर में कभी-कभी कुछ गलतियाँ भी हम लोग कर देते हैं, कुछ गलतियाँ हो जाती हैं। तो बस यहाँ पे ऐसा है कि चाहे रेस थोड़ी सी स्लो हो, लेकिन you know अच्छे तरीके से हो, वो चीज़ यहाँ पे है। इसके साथ में अगर Career की यहाँ पे बात करूँ तो टू ऑफ पेंटिकल्स और एम्परर की एनर्जी है। अभी Career की यहाँ पे बात करूँ ना, जो भी लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं उन लोगों की लाइफ में शायद चीज़ें बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ें मतलब बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं चल रहा है, आपस में दिक्कत हो रही है, परेशानी हो रही है, आप उनको नहीं समझ पा रहे, वो आपको नहीं समझ पा रहे, कभी बात हो रही है कभी बात नहीं हो, हो रही है, आप अपने पॉइंट ऑफ व्यू में सही हो, वो अपने पॉइंट ऑफ व्यू में सही हैं, या कहीं कहीं ईगो क्लैशेस कर रहे हैं दोनों साइड से, कुछ इस तरीके की चीज़ें मुझे यहाँ पे देखने को मिल रही हैं। अगेन फ्लेक्सिबल रहने की ज़रूरत है, सामने वाले के पॉइंट ऑफ व्यू को भी थोड़ा सा समझें, बहुत सारी चीज़ों का ख्याल रखना पड़ेगा। और कुछ लोग यहाँ पे ऐसे हैं जो सिंगल हैं और ऑलरेडी किसी you know या तो, अम, हार्ट ब्रेक से गुज़र रहे हैं, या कोई रिश्ता टूट गया, या हार्ट ब्रेक ऑलरेडी हो चुका है, ब्रेकअप हो गया है, उससे गुज़र रहे हो, खुद को हील कर रहे हो, और यही एक रीज़न है कि सारा ध्यान, सारी एनर्जी अपने Career की तरफ आप लोगों ने लगा दी है। तो अगेन खुद को बैलेंस एक स्टेट में आप लोगों को रखना है। बहुत बारी ऐसी सिचुएशन लाइफ में आ जाती हैं, खुद को हील करिए, ओके। ये मैसेज यहाँ पे आप लोगों के लिए है। Career reading मैं ऑलरेडी एक कर चुकी हूँ, आप लोग चाहो तो उसको भी देख सकते हो, हो सकता है कुछ मैसेजेस वहाँ से आप लोगों को मिल जाएँ। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर ऊपर आई बटन पे भी मैं उसको क्लिक कर दूँगी, ठीक है। चलिए देख लेते हैं ऑप्शन टू और क्या कुछ guidance है, एडवाइस है आप सभी के लिए। Suffering in silence, emotional withdrawal and fertility. Hmm. Option two, यहाँ पे पहला ही card suffering in silence and emotional withdrawal का है। लाइफ में तरक्की कर रहे हो, लाइफ में आगे बढ़ रहे हो, लेकिन इमोशनली देखा जाए ना तो बहुत ज़्यादा, मतलब ऊपर से देखा जाए एकदम हार्ड हो, एकदम सख्त हो, आई डोंट केयर वाली सिचुएशन में कि मैं एकदम यू नो कूल हूँ, मैं एकदम बढ़िया हूँ, मैं एकदम फिट एंड फाइन हूँ, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कुछ वैसा सा आप लोग दिखाने की कोशिश कर रहे हो, लेकिन अंदर ही अंदर घुटन हो रही है, अंदर ही अंदर किसी चीज़ से परेशान हो रहे हो। मैंने कहा कुछ लोग ऑलरेडी यहाँ पे किसी हार्ट ब्रेक से या ब्रेकअप वगैरह या किसी तरीके का पेन है, किसी तरीके का लॉस है, कोई दोस्ती टूट गई या कोई छोड़कर चला गया, आई डोंट नो, उससे गुजर रहे हो, कहीं ना कहीं अकेला फील कर रहे हो, कहीं ना कहीं परेशान हो। यहाँ पे कहा जा रहा है खुद से प्यार करो। यहाँ पे एस ऑफ कप्स की भी एनर्जी है, खुद से प्यार करो, अपनी लाइफ में प्यार को ढूंढो, अपना ख्याल रखो, ओके। ये चीज़ें यहाँ पे कही जा रही हैं। कुछ ऐसा करो जो करने से आपको अच्छा लगता है, केवल ऐसा नहीं कि काम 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 पूरे दिन। कुछ आपकी कुछ यू नो जैसे डेली रूटीन में कुछ चीज़ें ऐसी होनी चाहिए जिससे आपकी मेंटल health भी अच्छी रह सके, तो उसका यहाँ पे ख्याल रखना है। फर्टिलिटी का यहाँ पे कार्ड है तो फर्टिलिटी आ रही है, ग्रोथ आ रही है, जो भी काम करोगे उसमें रिजल्ट्स आप लोगों को मिलेंगे डेफिनेटली। और देखते हैं यहाँ से क्या कुछ मैसेजेस हैं, क्या कुछ guidance है। Option two, hmm, trust your vibes, <clears throat> return to oneness. Option two अगर यहाँ पे बात करूँ ना तो कभी-कभी ऐसा लगता है ना क्या खोया और क्या पाया, इस जीवन में आए थे कुछ भी नहीं लेकर आए थे, सब कुछ यहीं पाया और सब कुछ यहीं छोड़कर चले जाते हैं। जाता है तो क्या जाता है हमारे साथ, हमारे अच्छे काम जाते हैं, है ना। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि जिससे आप अभी अपना लॉस समझ रहे हो वो एग्जैक्टली में आपका लॉस नहीं है भाई, है ना। यहाँ पे कुछ लोग ऐसा हो सकता है किसी तरीके से काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं किसी के चले जाने से या कुछ वैसा। यहाँ पे कहा जा रहा है कि यू नो वननेस की फीलिंग को याद रखो, सब एक हैं इस दुनिया में, एनर्जी वाइज सब एक दूसरे से यू नो कनेक्टेड हैं। कभी-कभी ऐसा लगता है कि ये खेल सा हो रहा है और <laughs> यू नो सब अपने अपना रोल प्ले कर रहे हैं, किसकी बारी कहाँ तक है, कहाँ पे किसका साथ है, किसी को कुछ भी नहीं पता, है ना। तो अपने प्रेजेंट में जियो, अपने आज में जियो, अपने आज को एंजॉय करो, अपने आज में खुश रहो। लाइफ में कुछ भी परमानेंट नहीं है, है ना। अभी कुछ दिन पहले एक कमेंट था, अभी दो तीन दिन पहले ही, कि क्या मैम हमारी लाइफ में कोई पेट आता है तो वो कुछ टाइम पे, भाई कुछ भी परमानेंट नहीं है इस जीवन में, कोई परमानेंट नहीं आता है, सब, सब कुछ टेम्परेरी है, सब कुछ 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 समय तक हमारे साथ है। अकेले आए थे, कहते हैं ना अकेले जाना है, बस इस सफ़र में साथी मिल जाते हैं बहुत सारे। तो वैसा ही कुछ मैसेज आप लोगों के लिए मिल रहा है मुझे ऑप्शन टू कि वो वननेस की फीलिंग में वापस से जाइए, ट्रस्ट योर वाइब्स, अपने आप पर भरोसा रखिए, आपकी इंट्यूशन जो कह रही है उस पर भरोसा रखिए। आप लोग क्या कर रहे हो, सपोज़ ज़ख्म है कहीं पे, ज़ख्म है कहीं पे, उसके ऊपर कपड़ा डाल के उसको छुपाने की कोशिश कर रहे हो, बजाय कि उस पर मरहम लगाने के आप उसको ढक दे रहे हो और सोच रहे हो अब ये है ही नहीं, तो वो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है भाई। उस पर मरहम लगाने की ज़रूरत है, ना कि उसको साइड कर देने की। तो वैसे ही अगर पेन हो रहा है, दुख हो रहा है, तो उसे एक्सेप्ट कर लो ना कि मुझे हो रहा है पेन, हाँ मैं दुखी हूँ, उसे एक्सेप्ट करो। अगर रोना आ रहा है रो लो, परेशान हो रहे हो तो कुछ दिन परेशान हो लो और फिर उसको हील करने के ऊपर काम करो। बेसिकली ये कहा जा रहा है। ओके, और देखते हैं यहाँ से ऑप्शन टू। ओके, सो ये कार्ड नीचे गिर गया था। Power over difficulty, reclaiming your power. ठीक है, एक और कार्ड देख लेते हैं। Option two, clairvoyance, inspiration, interpretation and trust. आपकी इंट्यूशन बहुत स्ट्रांग होगी ऑप्शन टू। हो सकता है आपको विजन्स आते हों, हो सकता है आपको सपने में चीज़ें पहले दिख जाती हों, किसी ना किसी तरीके से universe आपको पहले ही सारे मैसेज दे देती है कि क्या होने वाला है, क्या तुम्हारे लिए सही रहेगा, क्या तुम्हारे लिए सही नहीं रहेगा, क्योंकि आपकी कॉन्शियसनेस बहुत हाई है, है ना। क्योंकि आप, हाँ, you know, जिनका दिल साफ होता है, जिनका मन साफ होता है, ईश्वर हमेशा उनके साथ रहते हैं भाई। तो यहाँ पे बस ऐसा है कि अपनी इंट्यूशन के ऊपर, अपनी वाइब्स के ऊपर, जो आपकी फीलिंग आपको कह रही है उसके ऊपर ट्रस्ट करना सीखो। इन सम वे आप इसके ऊपर और काम कर सकते हो, you know meditation के थ्रू इसको और ज़्यादा you know आपको ग्रो करना है, आपको बढ़ाना है तो आप काम कर सकते हो। उसके अलग ही तरीके रहते हैं, तो मैं you know general reading में नहीं बता सकती क्योंकि वो अलग कॉन्सेप्ट है। पावर ओवर डिफ़िकल्टी का यहाँ पे मैसेज है। तो देखो you know difficulties हर किसी की लाइफ में है। ज़िंदगी कभी एक सी नहीं चलती है कि आज सब कुछ अच्छा है तो फिर सब कुछ अच्छा ही चलेगा, ऐसा बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। या फिर आज कुछ प्रॉब्लम्स हैं तो हमेशा ये प्रॉब्लम रहेंगी, नहीं, ज़िंदगी तो हर पल बदलती है। You know अगर आप देखो हमारे प्लैनेट्स हर वक्त अपनी पोजीशन चेंज कर रहे हैं, सन मून सब आ रहे हैं जा रहे हैं, अपना काम कर रहे हैं बेसिकली। तो अपनी स्ट्रेंथ को पहचानो ऑप्शन टू। अंदर ही अंदर बिल्कुल भी घुटने की परेशान, ये रीडिंग बिल्कुल ही अलग जोन में चली गई ना।
<laughs> अंदर ही अंदर बिल्कुल भी घुटने की, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ओके, अगेन जैसे मैं यही कहूँगी कि खुद को हील करना है, ठीक है। एमेथिस्ट आप लोगों के लिए अच्छा रहेगा, एमेथिस्ट हील होने में आपकी हेल्प करेगा, साथ में आपकी साइकिक एबिलिटीज़ को भी एनहेंस करेगा। एमेथिस्ट एंड Rose Quartz, ठीक है, ये दोनों क्रिस्टल को आप अपने लिए यूज़ कर सकते हो। यहाँ से देख लेते हैं लास्ट मैसेज, ऑप्शन टू मैं अभी नहीं ले रही। ऑप्शन टू, कुछ काम अधूरे रह गए हैं, मुझे मैसेज मिला है ऑप्शन टू आप लोगों के लिए चैनल, कुछ काम अधूरे रह गए हैं उनको पूरा करना है भाई, ठीक है। पता नहीं क्या है इसका मतलब, क्यों है, लेकिन जिसके लिए भी ये मैसेज होगा उन्हें समझ में आ गया होगा, ठीक है। Leap of faith, take a risk and put your heart's desire true into action. अभी यहाँ पे कहा जा रहा है ऑप्शन टू कि लाइफ में डरना नहीं है, बस अभी आगे बढ़ना है अपनी मंजिल की तरफ, अपने सपनों को पूरा करने की तरफ। अभी क्यों होगा, कैसे होगा, कब होगा, you know अपने मन में से उन डाउट्स को निकाल दीजिए। अब केवल और केवल ट्रस्ट करिए कि जो आपने सोचा है वो होगा ही होगा, ठीक है। सो ऑप्शन टू ये है आप लोगों की रीडिंग। आई होप आप लोगों को अच्छी लगी होगी एंड ज़रूर मुझे बताइएगा, अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करिएगा कैसी लगी। लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। एंड अगर आप लोग मुझसे पर्सनल रीडिंग्स लेना चाहते हो, Crystals परचेज़ करना चाहते हो, तो आप मुझे Instagram पे कनेक्ट कर सकते हो या फिर आप मुझे मेल कर सकते हो। दोनों की ही लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। स्कैमर से सावधान रहें, मैं अपना नंबर कभी भी कमेंट बॉक्स में शेयर नहीं करती हूँ। सो, मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय।